हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel study point with Nigam sir पर। तो देखिएगा, हाँ, ये जो क्लास है ये बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है आपके आने वाले एग्जाम के लिए। तो इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे मलेरिया की, है ना। यस, तो इसमें ध्यान दीजिएगा, आगे जो वैकेंसी आने वाली है सरकारी, उसके लिए भी क्लास महत्वपूर्ण है, ठीक है। हाँ, साथ ही यह मुख्य सेविका के लिए भी ये वीडियो महत्वपूर्ण है, तो वीडियो जो है हम पूरा अंत तक जरूर देखेंगे, ठीक है। हाँ, जरूर देखिएगा। तो देखिए लिखा है मलेरिया। मलेरिया एक खतरनाक संक्रामक रोग है जो कि प्लाज्मोडियम नामक प्रोटोजोआ द्वारा उत्पन्न होता है। ये क्वेश्चन देखिए बहुत ही ज़्यादा बढ़िया यहाँ से बनता है और ये बहुत बार पूछ लिया जाता है। तो सबसे पहले मलेरिया के लिए जिम्मेदार क्या होता है? प्लाज्मोडियम, है ना। और साथ ही ये देखिएगा ये प्रोटोजोआ के द्वारा होने वाला रोग है। हाँ, यहाँ पर बहुत से लोग कंफ्यूज हो जाते हैं और वायरस के साथ चले जाते हैं, ठीक है। हाँ, साथ ही देखिएगा, तथा रोगाणु का संचारण मादा एनाफिलीज मच्छर द्वारा किया जाता है। ये क्वेश्चन भी बहुत बार पूछा जाता है, ठीक है। हाँ, ये क्वेश्चन भी बहुत बार पूछा जाता है। चलिए आगे देखेंगे, बढ़ेंगे वीडियो में आगे। वीडियो बहुत प्यारा है, पूरा जरूर देखें। देखिए यहाँ पर कारण की बात कर लेते हैं थोड़ा सा। तो यहाँ पर देखिएगा हम लोग बात करेंगे UP ANHM staff nurse, क्योंकि स्टाफ नर्स का जो एग्जाम है इसे होने में जो है अभी काफ़ी समय है, है ना। यस, तो इसकी तैयारी के लिए बिल्कुल ये बेस्ट किताब है, चक्षु प्रकाशन की ये बुक है, सभी लोग बिल्कुल ध्यान रखिएगा। ओवरऑल ये बुक जो है staff nurse, ANM, lab technician, है ना, फार्मासिस्ट, एलोपैथिक सभी के लिए बेस्ट है। लेकिन यहाँ पर ध्यान दीजिएगा स्टाफ नर्स है ना, क्योंकि इसका पेपर होने में समय है और यहाँ पर देखिए जो समय है उसके अकॉर्डिंग ये किताब जो है बिल्कुल बहुत बेस्ट है। हाँ, भर्ती परीक्षा 2023, पदों की संख्या आपको मालूम है, प्रैक्टिस सेट की संख्या कितनी है 20, व्याख्यात्मक हल सहित ये किताब है, प्रैक्टिस सेट देख लीजिए, चक्षु प्रकाशन है ना, UP ANHM staff nurse किताब बेस्ट क्यों है आगे बताएंगे। इसमें देखिएगा सभी लोग, यहाँ पर देखिए आपका सिलेबस भी दिया गया है एनएम का, इसके बाद जो है स्टाफ नर्स का प्रैक्टिस सेट पेपर देख लेंगे, यहाँ पर 20 दिए गए हैं, ये देखिएगा प्रैक्टिस सेट पेपर 1 मैं आपको दिखा दे रहा हूँ, स्टाफ नर्सिंग है ना। हाँ, क्वेश्चंस महत्वपूर्ण है आपके लिए। अब यहाँ पर महत्वपूर्ण चीज़ क्या है और भी ज़्यादा मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। देखिए यहाँ पर महत्वपूर्ण ये है कि इस किताब से आपको क्वेश्चंस का लेवल पता चलेगा, क्योंकि 80 क्वेश्चंस जो है ये तो आपके स्टाफ नर्स के होंगे और 20 क्वेश्चंस में जो है जी के, जी एस, रीजनिंग और कंप्यूटर होगा, ठीक है। हाँ, जीके, जीएस, रीजनिंग और कंप्यूटर सबसे पाँच पाँच क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। ठीक है, जब सबसे पाँच पाँच क्वेश्चंस पूछे जाएंगे तो यहाँ से देखिएगा आपको क्वेश्चंस का लेवल पता चलेगा। ठीक है, हाँ, क्वेश्चंस का लेवल पता चलेगा किस प्रकार के क्वेश्चंस जो है आपके एग्जाम के लिए बिल्कुल हो सकते हैं। तो यहाँ पर देखिएगा बिल्कुल किताब जो है वो बहुत ही शानदार है और बिल्कुल मैं कहूँगा आप सभी लोग जो इस किताब को बाई करें और अपनी तैयारी को क्या करें बोलो, धार दें। ठीक है, हाँ, तैयारी को धार दें। सबसे पहली चीज़ ये मार्केट में किताब अवेलेबल है और यदि आपको मार्केट में नहीं मिल पाती है तो ध्यान रखिएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, यस, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कि हाँ Amazon और FLIPKART का लिंक दिया गया है, वहां से भी आप इस किताब को बाई कर सकते हैं और अपनी तैयारी को धार दे सकते हैं। तो यहाँ पर देखिएगा हम लोग देखेंगे कारण। तो कारण क्या है देखिए, मलेरिया प्लाज्मोडियम नामक प्रोटोजोआ द्वारा उत्पन्न गंभीर संक्रामक रोग है। ठीक है, हाँ, तो ये देखिएगा प्लाज्मोडियम यस प्रोटोजोआ के द्वारा होता है, गंभीर संक्रामक रोग है। रोग उत्पन्न करने के लिए मुख्य रूप से इसकी चार प्रजातियां जिम्मेदार होती हैं। वो चारों प्रजातियों को भी जान लो। प्लाज्मोडियम एक वाइवैक्स होता है, कैल्सिपेरम होता है, मलेरी होता है और ओवेल। तो ये जो है इसकी चार प्रजाति होती है। अब यहाँ पर देखिएगा जो ज़्यादा महत्वपूर्ण है, भारत में मलेरिया के सर्वाधिक रोगी जो हैं वो प्लाज्मोडियम कैल्सिफेरम है ना, यस, के कारण होते हैं। प्लाज्मोडियम कैल्सिफेरम द्वारा उत्पन्न मलेरिया सबसे खतरनाक प्रकार का मलेरिया होता है। इस पॉइंट को भी आपको ध्यान रखना है। संचारण के तरीके यानी कि इसके फैलने के तरीके, तो मच्छर के काटने से देखिएगा यह बीमारी के संचारित होने का सबसे सामान्य तरीका है। संक्रमित मादा एनाफिलीज मच्छर की लार में रोगाणु पाए जाते हैं जो कि काटते समय इन रोगाणुओं को व्यक्ति के यस परिसंचरण तंत्र में छोड़ देते हैं और इस प्रकार वह व्यक्ति जो है संक्रमित हो जाता है। क्या होता है बोलो? हाँ, वो व्यक्ति जो है वो संक्रमित हो जाता है। आगे देखिएगा, यस, संक्रमित रक्त के चढ़ाने से, संक्रमित सुई के पुनः उपयोग से, संक्रमित माता से उसके नवजात में। ठीक है, हाँ, हर एक पॉइंट ध्यान रखिएगा। थोड़ा सा इंक्यूबेशन पीरियड बड़ा महत्वपूर्ण बनता है। उद्भवन काल की बात करेंगे, सामान्यतः जो है उद्भवन काल वो 10 से 20 दिन के बीच होता है। क्लिनिकल लक्षण की बात करेंगे तो शीत अवस्था की बात कर लेते हैं। ये प्रथम अवस्था होती है जिसकी अवधि जो है वो लगभग 15 मिनट से 1 घंटे तक होती है। बुखार की बात करेंगे तो इसमें जो है रोगी का तापमान 104 डिग्री फ़ारेनहाइट तक पहुंच जाता है, यानी कि जो मलेरिया में बुखार आता है वो बहुत तेज आता है। साथ ही देखिएगा रोगी जो है अनियंत्रित रूप से अत्यधिक कांपता है, तेज सिर दर्द, त्वचा पहले ठंडी होती है जो कि बाद में गर्म हो जाती है, जी मिचलाना है, उल्टी है, ये सब कुछ है। ठीक है, हाँ, ये सब कुछ है।
पल्स तेज एवं क्षीण होती है। गर्म अवस्था की बात करेंगे तो ये रोग की जो है द्वितीय अवस्था होती है, जिसकी अवधि है ना, यस, दो से छः घंटे तक होती है। रोगी की त्वचा शुष्क एवं गर्म हो जाती है, चेहरे एवं लाल, है ना, आंखें जो है वो लाल हो जाती है। रोगी को अत्यधिक प्यास लगती है, सिर दर्द होगा, नाड़ी दर्द तथा श्वसन दर जो है वो तीव्र हो जाती है, कपकपी रुक जाती है, रोगी अत्यधिक बेचैन हो सकता है। आगे बढ़ेंगे, पसीने की अवस्था जानेंगे। इस अवस्था की जो अवधि है वो दो से चार घंटे होती है। रोगी को अत्यधिक पसीना होता है, शरीर का तापमान कम हो जाता है, नाड़ी दर में सुधार होता है, त्वचा ठंडी एवं नम हो जाती है। चलिए आगे देखिए, रोगी अच्छा महसूस करता है परंतु उसे कमजोरी महसूस होती है। अब कमजोरी तो महसूस होगी क्योंकि बीमारी से ठीक हुआ है, ठीक है। यदि रोगी को उचित देखभाल नहीं दी जाए तो वो शौक में जा सकता है। प्रबंधन की बात करेंगे तो प्रबंधन देखिए तो मलेरिया के उपचार हेतु क्लोरोक्विन नामक दवा का बहुतायत, हाँ, बहुतायत प्रयोग किया जाता है। ध्यान रखिएगा, क्लोरोक्विन प्रतिरोधी क्षेत्रों में प्लाज्मोडियम कैल्सिफ, हाँ, कैल्सीफेरम के संक्रमण से ग्रसित रोगियों के उपचार हेतु आर्टेसुनेट तथा सल्फाडॉक्सिन, है ना, तथा पायरेमेथामाइन नामक दवाइयों का प्रयोग किया जाता है। आगे देखिए, इसके बाद रोकथाम एवं नियंत्रण के उपाय की बात करेंगे तो यहाँ पर देखिएगा, रोगियों का प्रारंभिक अवस्था में पता लगाना, उचित उपचार करना, मच्छरों का नियंत्रण करना, स्वास्थ्य शिक्षा, ये जो है रोकथाम एवं नियंत्रण के उपाय हैं, ठीक है। अब इसके बाद देखिएगा, अगर आपने बिल्कुल वीडियो को पूरा देख लिया तो ये मान के चलिए यहाँ से कोई भी क्वेश्चन पूछा जाता है तो बिल्कुल आप उसे कर पाएंगे, ठीक है। हाँ, वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करेंगे बिल्कुल। और देखिएगा, दस हज़ार संविदा वैकेंसी से संबंधित जो क्लास है, है ना, सरकार, सॉरी, दस हज़ार सरकारी वैकेंसी, ठीक है। हाँ, इससे संबंधित जो क्लास है ये आपको कल से जो है बिल्कुल शाम सात बजे से मिलेगी। Okay, thank you everyone.